हेलो फ्रेंड्स आज आँ उन्चे यह हाथी बनाने वाले हैं एक हैसे बनाया आज रेखने वाले है इस वीडियो में इसके लिए नुझे यह हाथी के लिए रिक्वेस्ट आई थी कि यह हाथी का वीडियो आप हिंदी में बना इसलिए मैं यह वीडियो हिंदी में बना रही ह स्चार्ट करतेह आ या फे मैंने देखो दो कलर यूज की अ उसके लिए इक उसका पाम का जो ये नीचे का रांड मांबी हंब उसके लिए मैंने ये फैसलर यूज कीया ये दो ग्रैम से थोड़ा कम लगा है और यह 85 ग्रैम ग्रेय कलर का 85 ग्रैम लगा है रूट नंबर मेंने 1.75 mm का रूट यूज़ किया है पेले हम हाटी के पेर बनाने वाले है शुरुवत में मैंने वाइट कलर यूज़ किया है स्लेप नॉट करके चार चैन बनाने एक दो एक दो टीन चार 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 चैन बनाके फ़र्स्ट वाला चैन है उसमें उप दलके स्लिप स्टीच करके जॉइन करके लेना है पिर एक चैन लेंगे यह राउंड बनाया हमने चार चैन का उसमें हम आठ सिंबल क्रोशे बनाएंगे एक दो तीम चार पाच छे शार शार चैन बनाएंगे और आठ सींगल क्रोशे होवे उसकी बाद ब़स्ट वाला जो सिंगल क्रोशे उसकी उपर की लूप से हमने स्लिप स्टीच करके जोएन करके लेना है पिर एक चैन लेंगे अभी हर सिंगल क्रोशे की उपपर की लूप से हम दो-दो सिंगल क्रोशे बनाएगे टोटल 16 सिंगल क्रोशे तैयर होना चाहिए एक, दो, ती, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, 16, 15, और 16, उसके बाद फॉस्ट वाला जो सिंगल क्रोशे उसके उपपर की लूप से हम स्लिप स्टिच करके जोइन करके लेंगे अब यह 16 सिंगल क्रोशे टैयर हो गए आगे एक छेन लेंगे हर सिंगल क्रोशे की उपपर एक, एक सिंगल क्रोशे बनाना है 16, डबल, सरी सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक, दो, तीन, हर सिंगल क्रोशे की उपपर एक, एक सिंगल क्रोशे लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नोग, दस, ग्यारा, बाराओंगे तेरा, चोदा, पानरा, और सिर्ण, पीर फास्ट वाला सिंगल क्रोशे, उसके उपर के लूप से हम स्लेक स्टीच करके जोइन कर लेंगे यहां पर अभी मैं वाइट कलर कट कर रही हूँ यहां पर देखो अभी वाइट कलर का यह टीन राउंड लिया है अभी इसके उपर हम एक ग्रे कलर जोइन कर देंगे पहले हम स्लेप नॉट करके कहां से भी आप शूरू कर सकते स्लिप स्टीच करके मैंने जोइन करके लिया है पिर एक चैन लेंगे पिर वही से हम हर सिंगल क्रोशे की उपर हम एक एक सिंगल क्रोशे डालेंगे टोटल हम सोला सिंगल क्रोशे टायर करेंगे एक डोव तीन चार पाच छे शे शाथ आठ नौव दस ग्यारा दारा तेरा चोड़ा पंदरा और सोला पिर फर्स्ट वाला जो सिंगल क्रोशे आप और हम स्लिप स्टीच करके जोइन कर लेंगे अब यह हमने सिधा कर लिया हैं पीर एक चैन लेंगे पीर वाई से स्टार्ट करेंगे उपर की लुप से एक सिंगल क्रोशे लेंगे और एक सिंगल क्रोशे की उपर एक एक सिंगल क्रोशे लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आर, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, शौदा, पामरा, सोदा, पिर पास्ट वाला जो, सिंगल क्रोशे, उसके उपर की लूप से हम जॉइन कर लेंगे, अब हमने देखो, यह दो, ग्रे कलर के दो राउंड पूरा करके लिए है, टोटल हमें यह दस राउंड पूरा करके लेना है, यह देखो, मैंने यह एक पेर पूरा कर लिया है, टोटल हमें सेम ऐसे ही पैटन हमें चार बना कर लेना है, चार पेर ठहर हो गए, अब यह आगे हमें, यह जो मैट में ने उपर बनाया है, वो जोइन करके में भी है, ऐसे ही रखा है उपर, अब यह जो पेट का जो भागे, वो हम बनाने वाले, यहां का, उसके बाद हम यह पेर उसके साथ जोइन कर लेंगे, अपलो यह जो बनायOS तरीप को ऎाले, शिफ्चनी में अब अणाव में यहां का ड़िवी ऊपर उसकी साड़ाए I, झाले करेंगे, भावके में जावके बनायई कर उसके के मैं, तायदाने जसके साज़ है가 хam calamar में अप जावके का अज़ बनायवा. यहां पर देखो मिले 13 चैन बनाया है उसके बाद यह सेकंड वाला चैन है दूसरा वाला चैन इसमें से हम हर चैन में हम सिंगल क्रोशे बनाएंगे टोटल 12 सिंगल क्रोशे तैयर होंगे एक डो टीन चार पाच छे साथ आत नव दस दस ग्यारा और बारा चैन में में बारा सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक चैन लेंगे यहां पर टान करके लेना है पिर हर एक सिंगल क्रोशे की उपर की लुप से हम एक एक सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक दू टीन चार आज ही जर्व Commission करेंदान का शांग हाट नहुंग, दस, एक डोर तीन, चाहर पाँ, छे, साहर आट, नहुंग, दस, ग्यारा, लास्ट, बारा, फिर एक चैन लेंगे, यहाँ पर फिर यह पैटर्न टर्न करके, हर सिंगल क्रोशे की उपर एक सिंगल क्रोशे बनाना है, अभी आपे देखो, हमने यह दो रो बनाया है, टोटल हमें यह दस राउंड पुरा करके लेंगे, हर एक सिंगल क्रोशे की उपर एक सिंगल क्रोशे बनाना है, टोटल बारा सिंगल क्रोशे लिया है, यह टोटल हमें दस राउंड पुरा करके लेंगे, यह देखो मेरे यह दस राउंड पूरा करके लिया है अभी है यह हम जोईन करके लेंगे चारो बाजू में यह चार पेर जोईन कर लेंगे अभी हमने 16 राउंड लिया था 16 सिंगल क्रोशे बनाया है उसमें से हम चार सिंगल क्रोशे यह यह पैटन को श्रिप स्टीच करके जोईन करेंगे बीच में दो सिंगल क्रोशे छोड़ देंगे फिर आगे हम चार सिंगल क्रोशे यह दुसरे पेर में चार सिंगल क्रोशे जोईन करेंगे पीरियां से हम या दुसरी बाजु भी हम यही प्रोसेस करेंगे स्किप करेंगे और दुसरा जो सिंगल क्रोशे वहां से हम जॉइन करेंगे यह दुसरे सिंगल क्रोशे के उपड़ से स्लिप स्टीच करके लिए है देखो यह दुसरा वाला सिंगल क्रोशे और इसका यह पेर का एक सिंगल क्रोशे दोनों बे एक साथ स्लिप स्टीच करके जॉइन कर लेंगे टोटल हम चार सिंगल क्रोशे जॉइन कर लेंगे अब भी फॉस्ट वाला कर दिया दुसरा वाला भी यह पैटन से भी सिंगल क्रोशे से रूप डाल लिए है पिर यह पेर का भी हम दुसरा सिंगल क्रोशे उसमें से रूप डालके स्लिप स्टीच करके लेंगे टोटल चार सिंगल क्रोशे स्लिप स्टीच कर लेंगे यह तीसरा और यह चोटा दोनों भी एक सब रूप डालके स्लिप स्टीच करके दोनों भी जोइन कर लेंगे बीच में अभी यह आगे जो दो सिंगल क्रोशे उसकी उपर की लुप से हम एक एक सिंगल क्रोशे डालेंगे दो सिंगल क्रोशे टायर कर लेंगे पहले उसके आगे फिर हम यह दूसरा पेर लेंगे पीर हम यह प्रोशेस करेंगे आगे का इसमें देखो यह दो सिंगल क्रोशे बनाया उसके आगे जो सिंगल क्रोशे उसमें सिंग डालके पीरे पेर का सिंगल क्रोशे और दोनों भी एक साथ लेके स्लिप स्टिच कर देंगे टोटल हमें यह भी चाल सिंगल क्रोशे जोईन करके लेंगे दो गए तीन और यह लास्ट चोथा जोईन कर देंगे यहां पर देखो एक सिंगल क्रोशे चोड़ देना है और यह पॉस्ट वाला भी हमने चोड़ दिया है लास्ट में भी चोड़ दिया है अभी यह दोनों पेर हमने यह पैटन को चारचर सिंगल क्रोशे जोईन करके स्लिप स्लिट करके जोईन कर लिया है यहां पर दांगा में कट कर रही हूँ यह एक बाजू हमने जोईन कर लिया है अभी दूसरी बाजू पर हमें सेन प्रोसेस करने हैं कि वर्ष्ट बाला जो सिंगल क्रोशे और छोड़ देंगे कि एक दो तीन चार्ट आठ छे साथ आठ नौग दस ग्यारा बाजू कि दूसरा जो सिंगल क्रोशे वहां से हम स्टार्ट करेंगे कि शुर्वात में स्लिप स्टीच करके जोईन कर लेंगे कि पिर वही प्रोसेस करके लेने चार्ट सिंगल क्रोशे हम दोनों एक साथ स्लिप स्टीच करके जोईन करके लेंगे कि एक हुगा है कि दो कि दूसरा पेर भी हमने यह पैटन को जोईन कर लिया आगे जो दो चैन है उसके उपर हम दो सिंगल क्रोशे बनाएंगे पिररामल चोवतव पर जोईन कर लेंगे झाल झाल और यह लास्ट वाला जो है वो छोड़ देंगे इसमें हम कॉटन बरने वाले बात में पहले हम जोइन करके लेंगे सब यह चार पेर हमने जोइन कर लिया है अभी इसकी उपर हम उपर के बात बनाएंगे अभी इसकी उपर हम उपर का पार्ट बनाने वाले अभी यह सोला सोला लिया था स्टार्टिंग में हमने सिंगल क्रोशे अभी यह चार चार यहां पे माइनस हो गए तो कितना बारा बारा बज गए सब में सब पेर में हमें बारा बारा सिंगल क्रोशे लेना है और यहाँ जो हमने 10 राउंड लिया था उसमें से हम हर सिंगल क्रोशे के बीच में हम एक एक सिंगल क्रोशे डालेंगे यहाँ से 10 राउंड होंगे और यहाँ से 10 सिंगल क्रोशे बनाएं यहां से भी 10 सिंगल क्रूशी लिन है और सब की उपर हम 12 सिंगल क्रूशी बनाएंगे और बीच में जो 2 सिंगल क्रूशी लिया है उसमें भी हम 2 सिंगल क्रूशी बनाएंगे जहां से यह फर्स्ट वाला जोइन किया था उसके आगे से हम शुरुवत करें सिर्वात में स्लिप स्टीच करके जोइन कर लेंगे तीर एक चैन लेके हर सिंगल क्रूशी के उपर एक एक सिंगल क्रूशी डालेंगे एक डो तीन चार पाच छेर शाट आट नाट दस कि ग्यारा और बारा अभी देखो यह एक पेर का हर सिंगल क्रोशी के उपर बारा सिंगल क्रूशे तैर हो गए बीच में जो पैटन हमने जोइन किया है उसके बीच में हमने दो सिंगल क्रूशी बनाया था उसके उपर भी हमने दो सिंगल क्रोशी लेना है अब यह आगे का जो पेर है वहाब है हमें हमें वही प्रोसेस करके लेने हर सिंगल क्रोशी के उपर हम एक इक सिंगल क्रोशी लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाच, छेर, साथ, आक, नौ, देस, द्यारा, और बारा यहाँ से स्टार्ट किया तो देखो यहां से लेकर हमें यहां तक सिंगल क्रोशी लिया है अभी यह जो दस राउंड है सिंगल क्रोशे का बीच में से हम एक एक सिंगल क्रोशी लेंगे अब यह यहां से जोइन करेंगे परस्ट रोए उसमें से हम स्टार्ट करेंगे एक दोर्ख और ढूर्ट यह शार्ट को छीे शार्ट और यह जो हमने स्किप किया था स्टार्टिंग में यह पैटन में उसमें भी हमें लास्ट वाला सिंगल कुरुशी बनाएंगे अब यह यह यहां जो प्रोसेस किया था दोनों यह दोनों बाजू यही प्रोसेस करेंगे अब यह तीसरा पेरे वाइसी स्टार्ट करेंगे तीसरे रे रे हैं जो जोसी स्टार्ट पाट, ची, सा, आ, आव, दास, ग्यारा, और बारा, अभी तीसरा पेर का आमने बारा सिंगल क्रोशे बनाया, अभी यह जो बीच में जो पैटन लिया था, जो दो सिंगल क्रोशे हमने बनाया था, उसके उपर की लुप्षे हमें, दो सिंगल क्रोशे लेना है, अभी चोटा पेरे, आगे वाज से फिर से स्टार्ट करेंगे, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, पिर आगे जो यह दस राउंड लिया आए, उसमें से हम स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट रोशे, एक, दो, तीन, चार, पाज, छेर, स्टार्ट, उसमें स्टार्ट,समें साथ, स्टार्ट, पाज़, जस्टों बढ़ने क्षार्क, ऊचर्ण थाउंडे, पाजिए, आपक्षार, यह जाए, आपक्समें, और रोशे रोण, आपक्समें दोंढ़ाए, झाल झाल 8, 9, 10, एवे को सब के उपर अपने सिंगल क्रोशे लिया है, अब भी स्टार्ट करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जहाँ से हमने परस्ट राउंड लिया था, वाई से हम फिर से हम हर सिंगल क्रोशे के उपपर हम एक-एक सिंगल क्रोशे डाल कर लेने हैं यहां हमने देखो फॉस्ट वाला जो सिंगल क्रोशे स्लिप स्टीच करके जोईन करके लेना है फिर एक चैन लेके वाई से हम सिंगल क्रोशे डाल कर लेना है एक डो इन चार ताट च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् 11 और 12 12 सिंगल क्रोशे रेडियो हुए बीच में जो 2 सिंगल क्रोशे उसमें से हम एक-एक सिंगल क्रोशे लेंगे बीच में 2 सिंगल क्रोशे डालेंगे पीर हम आगे जो आगे का जो दूसरा पेरे वही सेम क्रोसेस करेंगे हर सिंगल क्रोशी के उपर एक एक सिंगल क्रोशी डालना है एक, दो, ती, चार, पाच, छे, साथ, आट, नव, दस, ज्यारा, और बारा, बीच में जो दस सिंगल क्रोशी है, उसकी उपर की लूप से हमें एक, एक सिंगल क्रोशी ले रहा है एक, दो, ती, चार, पाच, छे, साथ, आट, नव, और ये दस, ये दूसरा राउंड देखो, मैंने यहां से स्टार्ट किया था, यहां से यहां तक लेकर यहां तक बनाया है, आगे भी हमें दुसरा राउन यहां तक ऐसे ही हर सिंगल क्रोश के उपर एक एक सिंगल क्रोशी लेना है यहां तक यह दुसरा राउन यहां पर पुरा हो गया तोटल हमें यह 10 राउन पुरा करके लेना है अब यह दुसरा राउन चलू था आगे हमें 8 राउन पुरा करके ल है यहां से गिनेंगे है एक एक दो तीन चार पाथ शे साथ आड़ नाव दस है अब यह पेर के बीच में मेरे कॉटन डाले है चारो पेर में मैंने कॉटन डाल दिया है अब यह आगे हमें एक एक स्कीप करके लेना है अभी हर पेर में हमें बारा सिंगल क्रोशे लिया आता यहां पर बीच में दो सिंगल क्रोशे लिया था आगे फिर हमें बारा सिंगल क्रोशे लिया था बीच में जो पैटन हमें जोइन कर लिया था इसमें यह बाजू में दोनों बाजू दस दस स कर दोहां बाजु है किसा है जे만ग जो तो smart के पिस निद्ग बना माजुव 12 को लेटถुवे आता आप आप UMौ सब इक साथ डून करके क्यों के आंच धारा रहे एकन है क्योंकि कि मुझा आपको सि शिखाने भी बेस्ट आइगा इसलिए में अलग अलग पात चाहिए मैं हम 10 सिंगल क्रोशे बनाएंगे हर एक के उपर और ये दोनों में ये दो सिंगल क्रोशे उसमें हम दो का एक सिंगल क्रोशे रेडी करेंगे तो यहां पे अभी उपपर 11 सिंगल क्रोशे तैयर होंगे बीच में जो दो सिंगल क्रोशे लिये थे वो दो सिंगल क्रोशे वह सही रखना है फिर हमें वही प्रोसेस करने है जहां पे यहां किया था फर्स्ट वाला राउंड में किया था सेकेंड वले राउंड ने भी हमें यही करना है दस सिंगल क्रोशे बनाएंगे फिर ग्यारा और बारा जो सिंगल क्रोशे और एक सिंगल क्रोशे बनाएंगे फिर आगे जो दस सिंगल क्रोशे वो दस के उपर हम दस सिंगल क्रोशे बनाएंगे फिर आगे हम ये दो राउंड किया था वैसे हमें दोनों बाजू यही प्रोसेस करने हैं यहां पर देखो जो फास्ट वाला जो सिंगल क्रोशेता उसमें मैंने स्लिप स्टीच करके जॉइन करके लिए हैं स्लिप स्टीच करने के बाद एक चैन लेंगे पिर आगे जो दस सिंगल क्रोशे एक के उपर एक सिंगल क्रोशे डालेंगे एक दो टीन चार टार्च शे साथ आट नाव और दस दस सिंगल क्रोशे के उपर मैंने दस सिंगल क्रोशे बनाया और आगे जो ग्यारा और बारा सिंगल क्रोशे हैं उसके उपर की लूप से हमें कि यारा के उपर हम हाफ सिंगल क्रोशे लेंगे और बारा के उपर हम हाफ सिंगल क्रोशे लेंगे उपर जो टीन लूप तैयर हो गए हम उसमें से हुख निकालेंगे यह दोनों का मैंने एक सिंगल क्रोशे बना दिया टोटल मैंने क्यारा सिंगल क्रोशे रेडी हो गए पिर आज़े जो दो सिंगल क्रोशे हमने बीच में लिया था वो दो सिंगल क्रोशे हमें पुरा करके लेंगे एक के उपर हम फिर आगे भी हमें यही प्रोशेस करने हैं स्टार्टिंग में 10 सिंगल क्रोशे की उपर की लूप से हमने 10 सिंगल क्रोशे लीना है एक दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, और दस आज आभी दो सिंगल क्रोशे उसका हम एक बनाएंगे, हाफ सिंगल क्रोशे बनाएंगे, दोनों में यह टीन लूप तैर हो गए, उसमें से हम फूप निकल लेंगे, यह 11 सिंगल क्रोशे रेडिय हो गए पिर आगे जो बीच में हमने यह पैटर्ण जोइन किया था उसके उपर दस सिंगल क्रोशे के उपर से हम दस सिंगल क्रोशे बनाएंगे, एक, दो, ती, चार, पाच, छे, साथ, आट, नव, और दस अब यह तीसरा पेर है, उसके उपर भी हमें यह प्रोशे करनें, स्टार्टिंग में 10 सिंगल क्रोशे बनाएंगे, एक, दो, टी, चार, पाच, छे, 7-8-9, 10-11, 10 लेने, और 11, हाफ सिंगल क्रोशी लेना है, और 12, सिंगल क्रोशी की ऊपर, हाफ सिंगल क्रोशी लेना है, तीनों में कि यह तीनों लुप से हमें रूप बाहर मिकला है यह 11 तेहर हो गए है बीच में जो 2 सिंगल क्रोशे उसकी उपर हम 2 सिंगल क्रोशे लेंगे पिर आगे का जो पेर है सेम प्रसेस करेंगे स्टार्टिंग में दस सिंगल क्रोशे लेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नाव और दस ये दस सिंगल क्रोशे होने के पाद आगे जो दो सिंगल क्रोशे उसके उपर के लूप से आमें एक हाफ सिंगल क्रोशे लेना है फिर आगे का जो सिंगल क्रोशे उसके उपर के लूप से आमें यह दोनों का एक सिंगल क्रोशे बनाना है 11 पिर आगे जो 10 सिंगल क्रोशे उसकी उपर की लूपस्या में एक सिंगल क्रोशे लेना है एक, दो, तीन, चाल, पाच, छेर, साथ, आर, नव, और दस फिर फास्ट वाला जो सिंगल क्रोशे उसकी उपर की लूपस्या में स्लिप स्टिच करके जोईन करके लेना है अब ये राउन में 11 सिंगल क्रोशे टायर हो गए एक पेर के उपर अब दुसरे राउन पर हमें 10 सिंगल क्रोशे होना चाहिए अब ये राउन देखो 9 सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक, दो, टीम, चार, पाच, छे, साथ, आट, नव, नव सिंगल क्रोशे बनाएंगे आगे जो दो सिंगल क्रोशे उसके उपर की लूप सामें दो हाथ सिंगल क्रोशे बनाना है और ये 10 फर्स राउन में आपने 11 सिंगल क्रोशे रेडी कर दिया अब ये राउन में आपने दुसरे राउन पर 9 सिंगल, सॉरी, 10 सिंगल क्रोशे बनाएं प् learnt तो आगे जो बीच में आमने दो सिंगल क्रोशे लिया था है Richards यहीं प्रोस्न करने आगे और ऊछेशर लिए प्रीर प्रोशेस उसी थे प्रोस्ट न वस्य सिंगल क्रोशे आदाी दो, तीन, चार, ताज, छे, साथ, आट, नौ। नौ, सिंगल क्रोषे होने के बाद, हमें ढू का एक बनाना है, दो, हफ, सिंगल क्रोषे बनाएंगे, 2 संगल क्रोशी के उपर एक 10 इक 10 संगल क्रोशी हो तैयर हो गए पिस आगे जो बीच में हम 10 संगल क्रोशी डाले थे उसके उपर से हम 10 संगल क्रोशी डालेंगे एक दो तीन 4 5 आज, छे, साथ, आट, नव, और दस, पीरा में आगे, नव सिंगल क्रोशे बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आट, और नव, और दस, वा सिंगल क्रोशे हम दोनों का एक बनाएंगे, बीच में जो दो सिंगल क्रोशे हो, वैसे रखेंगे, फिर आगे वही प्रोशेस करने, नव सिंगल क्रोशे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आट, नव, और आगे का जो सिंगल क्रोशे, वहाँ पे हम हाफ सिंगल क्रोशे बनाएंगे, फिर आगे का जो सिंगल क्रोशे, उसके उपर की लूप से हाफ सिंगल क्रोशे लेंगे, ये तुर तीनो लूप से हम लूप निकल लेंगे, ये दसवा सिंगल क्रोशे रेडी हो गया, फिर आगे जो बीच में जो दस सिंगल क्रोशे, उसके उपर हम एक, एक सिंगल क्रोश तीन, चार, पाच, छे, साथ, आच, नव, और दस. यह 10 सिंगल क्रोशे होने की बाद, फास्ट वाला जो सिंगल क्रोशे, यहां पर हम स्लिप स्टिच करके जोइन करते लेंगे, अभी यह 10 सिंगल क्रोशे हो गया था, अभी इसके यह लैंग पर हमें 9 सिंगल क्रोशे टायर करने, तीर एक चैन लेंगे, अभी यहां पर हम 8 सिंगल क्रोशे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, और आट, अभी आगे जो सिंगल क्रोशे उसके उपर की लूप से हम हाफ सिंगल क्रोशे लेंगे, आगे का भी जो सिंगल क्रोशे है वो हाफ सिंगल क्रोशे लेंगे ये तीनो लोग से हम हुख बाहर निकलेंगे फिरेन नाउ सिंगल क्रोशे रेडियो गया आगे जो दो बीच में लिया था हमने सिंगल क्रोशे दो सिंगल क्रोशे बनाएंगे वही प्रोसेस करने आगे भी आठ सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ अगे दो सिंगल क्रोशे की उपर हम हाफ सिंगल क्रोशे लेंगे पीरे नव अभी यहाँ पे भी आमे कम करके लेना है जो दस सिंगल क्रोशे लिया आता है यहाँ से भी हम कम करके लेंगे स्टार्टिंग में हम अभी यह 10 सिंगल क्रोशे था अभी यह 9 सिंगल क्रोशे आना चाहिए यहाँ पे भी हम 8 सिंगल क्रोशे बनाएंगे असे यह यहाँ आफ योड़ यह 10 सिंगल सिंगल क्रोशे लेंगे अगे नवा सिंगल क्रोशे रेडी हो गया यहां बीच में भी आज से हम तीसरे राउंड से हमने यह कम किया है कि यह पिर आगे आज सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक कि दो कि तीन कि चार कि पाच कि छे कि साथ कि और आफट कि दोनों में मैंने हाफ सिंगल क्रोशे लिया और यह नव सिंगल क्रोशे रेडी हो गए कि यह पिरा में बीच में दो सिंगल क्रोशे उसके उपर के लुप से हमें दो सिंगल क्रोशे लेना है कि यह पिर आगे हम आठ सिंगल क्रोशे बनाएंगे एक दो कि टीन कि चार पांच छे साथ और आठ फिर हम दो सिंगल क्रोशे के उपर दो हाफ सिंगल क्रोशे बनाएंगे और यह नव टैर होगे फिर आभी यह बीच में वही प्रोशेस करने यह बाजू किया था की रहा में आठ सिंगल क्रोशे के उपर हम आठ सिंगल क्रोशे बनाएंगे दो तीन चार पाच छे साथ आर आठ आगे जो दो सिंगल क्रोशे बच जाते हैं इसके उपर हम दो हाफ सिंगल क्रोशे बनाएंगे दोनों के उपर से यह नाओ एक काम हो गया अभी जो यहाँ से स्टार्टिंग के आता है पास्ट वाला सिंगल क्रोशे वहाँ से हम स्टीच करके जॉइन कर लेंगे अब यहां पर नव सिंगल क्रोशे टायर हो गयते हैं अब हमें आठ सिंगल क्रोशे रेडी करने यहां पर देखो फर्स्ट साथ सिंगल क्रोशे डालेंगे हम एक दो तीन चार पार्च छे और साथ और आगे जो दो सिंगल क्रोशे उसके उपर के लूट से हम दो हाफ सिंगल क्रोशे बनाएंगे यह आटवा सिंगल क्रोशे टैर हो गया बीच में जो दो सिंगल क्रोशे लिए आता है तो सेम आमें बनाना है फिरा में यही प्रोशेस करने आगे एक दो तीन चार पाच छे और साथ आगे दो सिंगल क्रोशे इसके उपर के लूट से हमें दो हाफ सिंगल क्रोशे बनाना है और आठ आठ सिंगल क्रोशे रेडियो हो गए बीच में भी आमें यही प्रोसेस करने है एक दो तीन चार पाच छे और साथ आगे जो दो सिंबल क्रोशे उसकी उपर की लुप से हम दो हाफ सिंबल क्रोशे बनाएंगे अरे आठ आगे भी हमें सेम यही प्रोसेस पूरा करके लिए यह राउंड नेको मैंने पूरा करके लिया है अब फर्स्ट वलर में सिंगल क्रोशे बास से हम स्ट्रिक स्टिच करके जोईन करके लेंगे अब यह आठ सिंगल क्रोशे बनाया था अब यह उपर हमें साथ सिंगल क्रोशे ते नें नहीं है एक चैन लेंगे हम चे सिंगल क्रोश्anim की ऊपर चे सिंगल क्रोश्य बनाएगे एक दो ऑफ सिंगल क्रोश्य बनाएंगे दो6 डोसे हमują चाहत पांच है इंज ऑच फोर चे मांदेर 2डrot पर सामदेर हने हैं अलोने Helena सम्लिडाव मैंने में ते इस साथ बीच में जो दो सिंगनल क्रोशे वो वैसे ही रखेंगे, दो सिंगनल क्रोशे की उपपर हम दो सिंगनल क्रोशे डालेंगे, पिरा में वाई प्रोशेस करने हैं, एक, दो, टीन, चार, पाँच, और छे, आगे जो दो सिंगनल क्रोशे, इसकी उपपर की लुपसम, दो हाफ सिंगनल क्रोशे बनाएंगे, और यह साथ सिंगनल क्रोशे रेडी हो गए, बीच में भी हमें वाई प्रोशेस करने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, सारी, चार, प्रोशे रेडी हो गए, promotesागे जो दो सिंगनल क्रोशे, इसकी उपर की लुपसम, अम ने, दो हाफ सिंगनल क्रोशे, बना कर, बनां यह साथ सिंगल प्रोषे रेडी भग vacation यहां पर किया में यहां सब्सक्राइब करेना अकी करें स्क्राइब शुक्रार निए 30 संति कर से गाँ करके लिए हैं अभी यह राउंड पर हमें छे सिंगल क्रोशिय आना चाहिए इसलिए स्टार्टिंग में हमने चार सिंगल क्रोशिय बनाएंगे है कि है कि है कि है कि कि दूब और यह आगे जो दो सिंगल क्रोशिय उसके उपर के लुट से हम हाफ सिंगल क्रोशिय बनाएंगे और यह छे छे सिंगल क्रोशिय रेडियो गए बीच में जो दो सिंगल क्रोशिय वह वैसे रखेंगे हम फिर आगे वही प्रोसेस करने है एक, दो, तीन, चार, और पाँच फिर आगे दो सिंगल क्रोशे की उपर हम दो हाफ सिंगल क्रोशे डालेंगे और ये छे फिर आगे बीच में भी हम इह वही प्रोसेस करने है एक, दो, तीन, चार, और पाँच और ये दो हाफ सिंगल क्रोशे लिया, दो सिंगल क्रोशे की लुप से और ये छे सिंगल क्रोशे रेडी हो गए आगे भी यही प्रोसेस पुरा करके लेने ये देको ये मैंने राउंड पुरा करके लिया है अब ये एक चेन लेंगे ये रागे चार सिंगल क्रोशे डालेंगे एक, दो, तीन, चार और दो सिंगल क्रोशे की उपर मैंने हाफ सिंगल क्रोशे लिया आघे और ये पार्च फिर वीच में जो 2 तीन क्रोशे लिया थे वह वैसे रखेंगे है इसकी उपर मैंने 2 सिंगल क्रोशे डाला फिर आगे 4 सिंगल क्रोशे की उपर 4 सिंगल क्रोशे लियंगे एक, दो, तीन, और चार, आगे दो सिंगल क्रोशे की उपर मैंने हाफ सिंगल क्रोशे लिया, दो, फिर एक, पाच टायर हो गए, आगे भी वहीं प्रोशेस करने, एक, दो, तीन, और चार, दो, हाफ सिंगल क्रोशे बनाया मैंने, और ये पाच सिंगल क्रोशे रेडी हो गए, फिर आगे भी वहीं प्रोशेस करने ही, एक, दो, यहाँ पर देखो मैंने अभी ये कॉर्टन इसमें भर दिया है, ये पेर में तो पहले मैंने भर दिया था, जब इधर स्टार्ट किया थ आमने यास है, तब ये पेर में बर के रखा था, अभी ये आगे तक इतना राउंड होगा है, तो अभी मैंने यहाँ बर दिया है, कॉटन कॉटन दिया है, तो अभी ये राउंड पर पाच सिंगल क्रोशे बनाएं थे अभी ये राउंड में चार सिंगल क्रोशे बनाएंगे, इस टार्टिंग में एक, दो, तीन सिंगल क्रोशे बनाएंगे, फिर आगे जो दो सिंगल क्रोशे की उपर में हाफ सिंगल क्रोशे बनाएंगे, ये चार सिंगल क्रोशे तैयर हो गए, आगे जो दो सिंगल क्रोशे बसते वो दो सिंगल क्रोशे बनाएंगे, प्यूरा में वही प्रोसेस करने आगे भी एक दो तीम प्यूरा आगे वही प्रोसेस करेंगे एक दो और तीम आगे जो दो सिंगल क्रोशे बच जाते हैं आज से हम हाफ सिंगल क्रोशे डलके एक छोटा सिंगल क्रोशे बनाएगे एक दो और तीम आगे जो दो सिंगल क्रोशे उसके उपर हम दो हाफ सिंगल क्रोशे बनाएगे और एक चार पिर बीच में जो दो सिंगल क्रोशे रहते उसके उपर हम दो सिंगल क्रोशे डालेंगे कि दुखाई प्रोसेस करने हैं हमें एक और सॉरी इधर यहां पर नहीं डालना है दो सिंगाप्रोसे कि एक दो तीन से यही प्रोसेस पुरा करके लेना है जैसे यह राउन पर देखो कम कम करके गए लाश्टक हमें वही प्रोसेस करके लेने जहां पर देखो बारा सिंगल क्रोशे बनाये थे फिर ग्यारा दस नव आठ साथ छे पाथ चार तीन दो एक ऐसे पुरा करके लेना है फिर जो भी आपका जो सिंगल क्रोशे बचेए वाह से बोडेश्ट आफ सिंगल क्रोशेट डालके यह पूरा जॉइन करके लेना है, बीच में जो सर्कल रहेगा वो सूः दागे चे आप सर्कल पूरा करके लेना है आभी यह वीडियो में मैंने इतना ही बताया आगे की वीडियो में में हल्ती का मुह कैसे बनाते और सून कैसे बनाते ओ दिखाने वालू